हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके YouTube channel current GKwithrevision। आज अपने बात करते हैं एट्थ मार्च से थर्टीन्थ मार्च के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की, जो कि वन लाइनर की फॉर्म में है। ये क्वेश्चंस लास्ट वीक के अंदर अपने डे बाय डे पढ़े थे, अब उनके रिवीजन का टाइम है। सो बात करते हैं सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन की। प्रत्येक वर्ष एट्थ मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? सो इंटरनेशनल वुमेन्स डे इस दिन हर साल या एवरी ईयर मनाया जाता है। इस बार की जो थीम रखी गई, women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. So ये वाला जो क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा और आपको आगे आने वाले जो एग्ज़ाम है, जैसे कि आपका एसएससी का एग्ज़ाम हुए और आपका जो रेलवे का ग्रुप डी का एग्ज़ाम है और जो आपके एनटीपीसी का फेज सेकंड का एग्ज़ाम है, उस दौरान आपको ये क्वेश्चन और उसकी थीम देखने को ज़रूर मिलेगी। और ये जो डे है सबसे पहले जो मनाया गया था वो 1911 के अंदर ये डे मनाया गया था। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। संयुक्त राष्ट्र के सहायक महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सो भारतीय मूल की एक इकोनॉमिस्ट है लीगिया नोरोन्हा, उनको सहायक महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया। इन्हीं के साथ साथ अब जो न्यूयॉर्क के अंदर यूएनईपी का मुख्य न्यायालय है, वहाँ का जो मुख्य न्यायाधीश है या फिर मेन पर्सन है वो इन्हीं को ही चुना गया है। अब यहाँ पर अपनों ने बात की है एक तो संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन की। सो यूनाइटेड नेशन की अपने बात करते हैं तो इसकी जो स्थापना हुई थी ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसी के साथ साथ अपनों ने बात की यहाँ पर यूएनईपी की। So United Nation Environment Programme जो है इसका जो हेड क्वार्टर है वो केन्या के नैरोबी के अंदर प्रेजेंट है और इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1972 के दौरान हुई थी। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, किस बैंक के द्वारा स्मार्ट अप उन्नति अभियान स्टार्ट किया गया? So housing development finance corporation HDFC bank के द्वारा ये एक अभियान स्टार्ट किया गया है। ये जो अभियान है बेसिकली वुमेन्स से रिलेटेड है, जो भी वुमेन्स एंटरप्रेन्योर है उनकी जो भी प्रॉब्लम्स होती है उनको सॉल्व करने के लिए एक मेंटोर जो बनाया जाएगा उसी के लिए ये पर्टिकुलर अभियान स्टार्ट किया गया है। अब यदि अपने बात करते हैं एचडीएफसी बैंक के बारे में, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1994 के दौरान हुई थी और प्रेजेंट टाइम में इसके जो एमडी एंड सीईओ है वो शशिधर जगदीशन जी बने हुए हैं। फिर बात करते हैं बांग्लादेश के पहले ट्रांसजेंडर न्यूज़ रीडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सो तशुनावा अनंत शिशिर को इसके लिए सिलेक्ट किया गया है। बांग्लादेश का एक बोशकिया नाम से टीवी न्यूज़ है उसकी ये एंकर या फिर न्यूज़ रीडर वहाँ पर बनी है। फिर बात करते हैं किस संगठन ने इंटरनेट साथी कार्यक्रम के समापन की घोषणा की? सो गूगल के द्वारा इसके समापन की घोषणा की गई है। ये जो इंटरनेट साथी प्रोग्राम है गूगल ने टाटा ट्रस्ट के साथ मिलकर प्रोग्राम स्टार्ट किया था, जिसके तहत जो ग्रामीण महिलाएँ हैं उनको डिजिटल साक्षरता के बारे में जागरूक करने के लिए ये अभियान स्टार्ट किया गया था, जिसके तहत जो भी इसके थ्रू साक्षर होंगे उनको नाम इंटरनेट साथी नाम दिया गया था। फिर बात करते हैं योनेक्स स्विस ओपन 2021 किसने जीता। सो ये जो गेम है जीता गया, जो टूर्नामेंट है, बेसिकली इसका जो आयोजन किया गया वो स्विट्ज़रलैंड के अंदर इसका आयोजन किया गया। और जो वुमेन्स कैटेगरी है उसके अंदर कैरोलिना मारिन जो कि स्पेन की रहने वाली है, उन्होंने इंडिया की पीवी सिंधु को इसके अंदर हराया। मेंस कैटेगरी की बात करते हैं तो विक्टर एक्सेलसेन जो कि डेनमार्क की है, इनके द्वारा थाईलैंड के पर्सन्स को हराया। फिर बात करते हैं किस देश ने एंथोनी डी मेलो ट्रॉफी को जीता, सो इंडिया के द्वारा ये ट्रॉफी जीती गई। अब अपने बात करते हैं जो इंडिया और इंग्लैंड के बीच में जो सीरीज होती है, टेस्ट सीरीज अभी हुई थी जिसको इंडिया ने थ्री वन से जीता था, उसी का जो नाम है वो एंथोनी डी मेलो ट्रॉफी नाम से जाना जाता है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो टेस्ट सीरीज होती है उसको किस नाम से जाना जाता है। जो भी पर्सन मुझे इसका आंसर कमेंट्स के अंदर बताएगा उसका फ़ोटो और नाम नेक्स्ट वीडियो के अंदर पब्लिश किया जाएगा। फिर बात करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ में नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेले का जो उद्घाटन किया वो किसके द्वारा किया गया। हमारे देश के जो शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल जी, उनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। फिर बात करते हैं ये जो उद्घाटन किया गया ये वर्चुअली उद्घाटन किया गया, नई दिल्ली के अंदर इसका आयोजन किया जा रहा है जो कि वर्चुअली ही किया जा रहा है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सो अभी हाल ही में फरवरी मंथ 2021 के लिए ICC man player of the month award जो है वो किसे मिला। सो ये अवार्ड जो है भारत के रविचंद्रन अश्विन जो कि एक स्पिन बॉलर है उनको और इंग्लैंड की टैमी बेनोमॉन्ट जो है उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया है। यदि अपने बात करते हैं जनवरी मंथ 2021 के लिए, सो ऋषभ पंत जो कि इंडिया के विकेट कीपर है उनको मिला और जो साउथ अफ्रीका की इस्माइली हैं उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया है। फिर बात करते हैं किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में इस्तीफा दिया। सो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने भी वहां पर अपना इस्तीफा वहां के जो राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य को प्रोवाइड करवाया है। फिर बात करते हैं बांग्लादेश ने अभी 1971 के युद्ध हुआ था उसकी पचासवीं वर्षगांठ मनाई या फिर अपना स्वतंत्रता दिवस मनाया है जिसकी पचासवीं ये वर्षगांठ है। फिर बात करते हैं किस व्यक्ति की आत्मकथा the frontier Gandhi my life and struggle है। सो इसका जो राइट आंसर होगा खान अब्दुल गफ्फार खान जी हैं, उनकी ये आत्मकथा है। ये जो आत्मकथा है 1983 के अंदर लिखी गई थी जो कि पश्तो लैंग्वेज के अंदर लिखी गई थी जो कि राजमोहन गांधी जी के द्वारा लिखी गई। अब बात करते हैं ये जो आत्मकथा है उसको पाकिस्तान के इम्तियाज़ अहमद साहिबजादे हैं जिन जिनके द्वारा इस का इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट किया गया है। फिर बात करते हैं कि जो खान अब्दुल गफ़ार खान हैं, इनको पाकिस्तान के गांधी के नाम से भी जाना जाता है और इनको जो है 1987 के दौरान जो भारत रत्न अवार्ड है वो भी प्रोवाइड करवाया गया। ये पहले ऐसे और इकलौते ऐसे पर्सन हैं जिनको पाकिस्तान के जिनको कि भारत रत्न अवार्ड प्रोवाइड करवाया गया। फिर बात करते हैं किस संगठन ने वुमन विल नाम से एक नया वेब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। सो गूगल के द्वारा ये लॉन्च किया गया है कि जो कि वुमेंस एंटरप्रेन्योरशिप है उनकी हेल्प करने, उनके जो भी क्वेश्चंस हैं, उनकी जो भी प्रॉब्लम है उनको सॉल्यूशन करने के लिए ये नया वेब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है। अब यदि अपने बात करते हैं गूगल के बारे में, सो गूगल की स्थापना जो हुई थी वो नाइनटीन एट्टी, 1998 के दौरान हुई थी और लेजी पेरेज के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है यूएसए के कैलिफोर्निया के अंदर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं वर्ल्ड रैंकिंग सीरीज़ में स्वर्ण पदक किसने जीता, सो विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया के द्वारा ये जीता गया। ये दोनों जो है रेसलर हैं। फिर बात करते हैं Asia Pacific rural and agriculture credit association के अध्यक्ष जो है वो जी आर चिंताला को बनाया गया है। जी आर चिंताला जो है बेसिकली नाबार्ड बैंक के अध्यक्ष है। यदि नाबार्ड बैंक की बात करते हैं तो 1982 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी और मुंबई के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। ये जो जी आर चिंताला जी है नाबार्ड है, सो नाबार्ड की फुल फॉर्म एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। इसका जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी वो उसके बारे में भी पूछा जाता है और इसके अध्यक्ष कौन है इसके बारे में भी, भी पूछा जाता है। सो ये वाला जो क्वेश्चन है आपका नाबार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है। फिर बात करते हैं किस ग्राउंड पर आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मैच जो है खेला जाएगा। सो इंग्लैंड के साउथर्न एज बॉल स्टेडियम है उसके अंदर आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल खेला जाएगा। इसके अंदर ये जो टेस्ट चैंपियनशिप हो रही है जो कि इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में ये इसका फाइनल खेला जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। So BBC Indian sports woman of the year का अवार्ड किसने जीता? सो भारत की जो चेस प्लेयर कोनेरू हम्पी है उनको sports woman of the year का अवार्ड दिया गया है। इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं emerging player of the year का अवार्ड इंडियन के फॉर्म में जो मनु भाकर है उनको दिया गया और जो अंजू जॉर्ज बॉबी है उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो वेटरन एथलेटिक्स है उनकी श्रेणी के अंदर प्रोवाइड करवाया गया। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, मेधावी लड़कियों के लिए सुपर 75 जो छात्रवृत्ति योजना है वो किसके द्वारा स्टार्ट की गई? सो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जी के द्वारा ये जो स्कॉलरशिप है वो स्टार्ट की गई है ताकि वहाँ की जो भी बच्चियाँ हैं वो इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, मेडिसिन के क्षेत्र में और या फिर आईटीआई के क्षेत्र में, इन सब के क्षेत्र में एक अच्छी उपलब्धि हासिल कर सके, जिससे उनको जो भी मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो इससे दूर की जा सके। फिर बात करते हैं सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का और नकाब को प्रतिबंधित करने वाला पहला यूरोपीय जो कंट्री बना वो कौन था? सो ये जो बना था फ्रांस बना है, जिन्होंने 2011 के अंदर जो भी सार्वजनिक स्थल है वहाँ पर बुर्का और नकाब को प्रतिबंध कर दिया। अब ये जो क्वेश्चन इस वजह से आया है कि जो स्विट्ज़रलैंड कंट्री है वहाँ पर भी सार्वजनिक स्थलों पर बुर्का और नकाब को प्रतिबंधित करने के लिए एक वोटिंग की गई थी, जिसके तहत वहाँ पर जो इसके फेवर के अंदर जो है 51.1 परसेंट जो वोट है वो इनको मिले। सो हो सकता है कि आगे आने वाले समय के अंदर स्विट्ज़रलैंड के अंदर भी सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का और नकाब को प्रतिबंधित कर दिया जाए। फिर बात करते हैं किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत के पहले विश्व कौशल केंद्र का उद्घाटन किया। सो उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अब यदि अपने बात करते हैं जो स्किल यूनिवर्सिटी है इंडिया की पहली जो बनी थी वो हरियाणा के गुरुग्राम के अंदर बनी थी, जिसका नाम जो है विश्वकर्मा यूनिवर्सिटी स्किल यूनिवर्सिटी रखा गया। और उत्तर पूर्व भारत की जो पहली यूनिवर्सिटी है वो असम के अंदर इसका बनाया जा रहा है। फिर बात करते हैं उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री जो है वो तीरथ सिंह रावत जी बनेंगे, जो कि बीजेपी पार्टी के हैं। फिर बात करते हैं भारत और बांग्लादेश के बीच में मैत्री सेतु का जो उद्घाटन किया गया वो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। ये जो ब्रिज है इसको the gateway of north east के नाम से भी जाना जाता है, जो कि फेनी नदी के ऊपर बना हुआ है। ये वाला जो क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको आगे आने आने वाले जो भी एग्ज़ाम है उनमें ज़रूर आपको देखने को मिलेगा कि जो मैत्री ब्रिज है वो किस नदी पर बनाया गया है या फिर इसको और किस नाम से जाना जाता है या फिर इसका जो उद्घाटन किया गया वो किसके द्वारा किया गया और ये मैत्री सेतु जो ब्रिज है वो किन दो देशों के बीच में बनाया गया है। फिर बात करते हैं किस देश ने आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में शीर्ष स्थान प्राप्त किया। सो सिंगापुर कंट्री जो है इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रहा है। और इसी तरह से यदि बात करते हैं 21 की बात की जा रही है, सो इंडिया जो है इसके अंदर 121वीं रैंक पे रहा है। इसी तरह से यदि अपने 2020 की बात करते हैं तो इंडिया की जो रैंक रही थी वो 120 रैंक रही थी। सो इसको याद करना ईजी है। यदि आप 21 की बात करते हैं तो 121 और 20 की बात करते हैं तो 122 रैंक इंडिया की रही थी। फिर बात करते हैं OECD के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21-22 के लिए भारत की जो जीडीपी दर रहने का अनुमान लगाया गया है वो 12.6 परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। फिर यदि अपने बात करते हैं OECD के बारे में, इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस फ्रांस के अंदर प्रेजेंट है और ये बेसिकली एक फाइनेंस कंपनी आप कह सकते हो, वित्तीय कंपनी कह सकते हो, जो कि एक गैस लगाती है कि किस कंट्री की कितनी जीडीपी नेक्स्ट ईयर या फिर इसी साल रहेगी। आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर OECD का जो फुल फॉर्म है वो आप लोग मुझे बताएंगे। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो अभी हाल ही में वर्ष 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र के बाहरी लेखा परीक्षकों के पैनल के अध्यक्ष के रूप में दोबारा किसे नियुक्त किया गया? सो जी सी मुर्मू जो कि भारत के थर्टींथ नंबर के कैग है, उनको अध्यक्ष बनाया गया है और 2020 के अंदर भी ये इसके अध्यक्ष बने हुए थे। फिर बात करते हैं अफ्रीकी नेतृत्व में उपलब्धि के लिए 2020 के लिए इब्राहिम पुरस्कार जो है वो किसे मिला? सो नाइजर कंट्री के जो राष्ट्रपति महामोदौ इसुफऊ जो है उनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया। ये जो अवार्ड है बेसिकली जो सूडान कंट्री के मोहम्मद इब्राहिम एक बिलियनरी और एक परोपकारी पर्सन थे, उन्हीं की याद में ये जो पुरस्कार है उसकी घोषणा की गई और उसकी स्थापना की गई है। ये जो पुरस्कार है अफ्रीकी जो कंटिनेंट है उसके अंदर जो भी गरीब देश है उनके अंदर जो लीडरशिप अच्छी तरह से कर रहा है उन्हीं को ये अवार्ड प्रोवाइड करवाया जा रहा है और ये पॉलिटिशियन को प्रोवाइड कराई जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है जिसके तहत फाइव मिलियन जो डॉलर है उसकी राशि इनको प्रोवाइड करवाई जाती है। फिर बात करते हैं यंग ग्लोबल लीडर्स की सूची में भी किसे सम्मिलित किया गया? सो दीपिका पादुकोण को सम्मिलित किया गया। ये जो लिस्ट जारी की गई है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की गई है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेडक्वार्टर है वो कोलोंगोनी स्विट्जरलैंड के अंदर प्रेजेंट है और इस बार की जो इसकी जो मीटिंग होगी वो सिंगापुर कंट्री के अंदर मई मंथ के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। और ये इतिहास में सेकंड टाइम ऐसा हो रहा है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो मीटिंग है वो स्विट्ज़रलैंड के दावोस के अलावा दूसरी जगह पे आयोजन इसका किया जा रहा है। फिर बात करते हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा बैटन ऑफ ऑनर पुरस्कार जो है वो किसे प्रोवाइड करवाया गया? सो किरण बेदी जो कि भारत की पहली आईपीएस महिला है और ये जो पुदुचेरी की पहली उपराज्यपाल थी, महिला उपराज्यपाल, उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फिर बात करते हैं किस देश ने अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास स्टार्ट किया? सो फ्रांस कंट्री के द्वारा ये स्टार्ट किया गया, जिसके अंदर यूएसए की जो स्पेस एजेंसी है, जर्मन की जो स्पेस एजेंसी है वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रही है। फिर बात करते हैं international federation of film archives द्वारा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? सो अमिताभ बच्चन को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। फिर बात करते हैं टेंथ मार्च को कौन सा दिवस पर्टिकुलर मनाया जाता है? So rising day of C I S F जो है वो मनाया जाता है। अब यदि बात करते हैं सी I S F की, सो इसका फुल फॉर्म आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे। और इसके जो प्रेजेंट टाइम में डी जी बने हुए हैं सुबोध जायसवाल जी बने हुए हैं। सी I S F जो है इसका मुख्य उद्देश्य हमारे जो भी गवर्नमेंट और जो प्राइवेट सेक्टर की जो बड़े कंपनीज है उनको सुरक्षा प्रोवाइड करवाना इसका मुख्य उद्देश्य है। फिर बात करने करुणानिधि लाइफ पुस्तक के लेखक जो है ए एस पनीरसेल्वम जी हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो अभी हाल ही में विश्व का सबसे पावरफुल या फिर जिसकी सबसे ज़्यादा स्पीड है वो सुपर कंप्यूटर कौन सा है? सो जापान का फुगा काउ जो सुपर कंप्यूटर है वो विश्व का सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर अभी बना है। अब यदि बात करते हैं ये जो सुपर कंप्यूटर है, इसका जो डिज़ाइन किया जा रहा है वो 2014 से इसका निर्माण किया जा रहा है, जो कि अभी बनकर प्रिपेयर हुआ है। अब यदि इसकी स्पीड की बात करते हैं तो इसकी जो स्पीड है वो 442 पेटाफ्लॉप्स होती है। अब यदि अपने बात करते हैं पेटा की, सो पेटा जो होता है इसका मीन्स होता है टेन की पावर फिफ्टीन। अब यदि अपने बात करते हैं फ्लॉप्स की, सो फ्लॉप्स जो होता है इसका फुल फॉर्म रहता है floating point floating operation per second जो होती है इसकी स्पीड रहती है। अब यदि अपने फ्लॉप्स की भी बात करते हैं तो ये पर्टिकुलर जो होता है एक फ्लोटिंग 32 बिट का एक स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर 32 बिट होती है, जिसके अंदर फर्स्ट बिट आप लेते हो, फिर आप 8 बिट लेते हो, फिर आप 23 बिट लेते हो। इस तरह से इसका डिज़ाइन किया जाता है और इसी की स्पीड क्या होती है, बहुत ज़्यादा इससे हो जाती है। फिर अपने बात करते हैं भारत व उज्बेकिस्तान के संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या रखा गया, सो इसका नाम जो रखा गया है वो डस्ट लिक सेकंड रखा गया है। और ये जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है ये भारत के जो उत्तराखंड के रानीखेत जो एरिया है वहाँ पर इसका अभ्यास किया जा रहा है। फिर बात करते हैं दांडी मार्च को हरी झंडी दिखाकर आज़ादी का अमृत महोत्सव जो है स्टार्ट किसने किया, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। अब यदि अपने बात करते हैं दांडी मार्च, तो दांडी मार्च जो है ये एक यात्रा थी जिसको महात्मा गांधी जी के द्वारा 1930 के अंदर स्टार्ट की गई थी। इरविन जो थे उस टाइम लॉर्ड इरविन यहाँ पर बने हुए थे। फिर अपने बात करते हैं इस जो दांडी मार्च यात्रा थी इसकी जो लेंथ थी वो 241 माइल्स थी। यदि इसकी किलोमीटर के अंदर पूछा जाता है तो आप 1.6 से इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा, वो किलोमीटर के अंदर आ जाएगा। फिर बात करते हैं क्वाड शिखर सम्मेलन में कितने देशों ने पार्टिसिपेट किया, सो फोर कंट्री जो है इसके मेंबर है, जिसके अंदर फर्स्ट अपने बात करते हैं इंडिया, फिर अपने बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया, थर्ड जापान और फोर्थ जो है यूएसए बने हैं। सो इनके जो भी प्रमुख है, इन सभी राष्ट्रों के जो प्रमुख है, एक वर्चुअल मीटिंग की गई जिसके अंदर उन्होंने पार्टिसिपेट किया। फिर बात करते हैं प्रादेशिक सेना में नियमित कमीशन अधिकारी बनने वाले भारत के पहले संसद सदस्य जो है वो अनुराग ठाकुर बने, जो कि हिमाचल के हमीरपुर से हमेशा जीतते हैं। फिर बात करते हैं प्रतिष्ठित राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस 2020 पुरस्कार जो है वो किस ने प्राप्त किया, so Indian Council of Agriculture Research को ये अवार्ड जो है वो मिला है। और इस आईसीएआर के बिहाफ पे सुचित्रा दुरारी जो कि थाईलैंड के अंदर भारत की उच्चायुक्त नियुक्त है, उनके द्वारा ये अवार्ड रिसीव किया गया है। फिर बात करते हैं प्रत्येक वर्ष मार्च माह के दूसरे गुरुवार को कौन सा दिवस मनाया गया, सो वर्ल्ड किडनी डे जो है वो मनाया गया और इसकी जो थीम रखी गई living well with kidney disease नाम से रखी गई है। फिर बात करते हैं 2025 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में दोबारा किसे री अपॉइंटेड किया गया, सो थॉमस बाक को इसके अपॉइंटेड किया गया है। ये जो पहले नियुक्त हुए थे वो 2013 के अंदर नियुक्त हुए थे और अब इनका जो कार्यकाल है 2020 तक था, अब इसको ये बढ़ाकर 2025 तक कर दिया गया है। थॉमस बाक जो बेसिकली जर्मन के रहने वाले पर्सन है। अब यदि अपने बात करते हैं आईओसी की, सो आईओसी का जो हेडक्वार्टर है वो लोशियन स्विट्ज़रलैंड के अंदर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं, ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GK with revision channel को सब्सक्राइब करें, पास में जो बेल आइकन दिया हुआ उसको भी आप प्रेस कीजिए। फोटो ऑफ द कैंडिडेट की जगह उस पर्सन का फोटो नेक्स्ट वीडियो के अंदर नाम के साथ पब्लिश किया जाएगा, जो कि आज के क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट्स में बताएगा। At the last, thanks for watching, thank you, thank you so much.